हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and good afternoon to all of you. जो भी लोग मुझे सुन रहे हैं, मेरा नाम उत्कर्ष सिंह है और मैं हूँ Target Gurukul से। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हैं, हम बी ए फ़र्स्ट सेमेस्टर का Ancient History करा रहे हैं। यहाँ पर ये एक Ancient History की सीरीज़ है जो आपके एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो दो चीज़ें होती हैं बेसिकली, हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी यहाँ पे सॉल्व आउट कराते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ साथ हम आपको मॉक टेस्ट के भी कुछ कुछ वीडियोस देते हैं। मॉक टेस्ट में क्या होता है, कुछ क्वेश्चंस हम अपने मन से बनाते हैं और उसको यहाँ पे रखने का काम करते हैं। ठीक है, I hope आपको वीडियो मेरी पसंद आई होगी। इससे पहले भी आपने प्लेलिस्ट में जाके, Targetsemester के प्लेलिस्ट में जाके आप मेरे अन्य वीडियोस को देख सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, Target Gurukul अलग चैनल है, Targetsemester अलग है। ठीक है, तो आपको सेमेस्टर की वीडियोस देखनी है तो सेमेस्टर की वीडियोस देखने के लिए आपको Targetsemester पे, तो वो आपको हमारे Targetsemester के चैनल पे मिलेगी। ठीक है, तो आप वहाँ पे प्लेलिस्ट का ऑप्शन आता है, प्लेलिस्ट के ऑप्शन पे जाएंगे तो आप अन्य सारी की सारी हिस्ट्री की वीडियोस देख सकते हैं, चाहे बी ए फ़र्स्ट सेमेस्टर के हो आप, चाहे बी ए थर्ड सेमेस्टर के हो। ठीक है, चलिए, हम Ancient History में पढ़ाता हूँ और यहाँ पे मैं मिडाइवल एंड मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ाने का काम करता हूँ। ठीक है, चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। बुद्ध वाज बॉर्न, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ है? ठीक है, तो बुद्ध का जन्म कहाँ पे हुआ है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन। तो बुद्ध का जन्म वैशाली, लुम्बिनी, कपिलवस्तु या पाटलिपुत्र। तो बुद्ध का जो जन्म हुआ है वो कहाँ पे हुआ है? लुम्बिनी में हुआ है। ठीक है, अब आंसर में अगर लुम्बिनी ना हो तो कपिलवस्तु भी ठीक है, क्योंकि भाई देखो लुम्बिनी के पास पड़ता है कपिलवस्तु, तो वो उससे नियरेस्ट लोकेशन पे पड़ता है। ठीक है, तो अगर लुम्बिनी ऑप्शन में नहीं है तो कपिलवस्तु भी ऑप्शन में ठीक है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि कपिलवस्तु गलत है। ठीक है, कपिलवस्तु भी सही होगा। लुम्बिनी कहाँ पे है भाई? नेपाल में है, सभी लोग जानते हैं। ठीक है, और क्या बातें हम बता सकते हैं, ये जो डिस्क्रिप्शन है, जो बुद्ध के, गौतम बुद्ध के बॉर्न का डिस्क्रिप्शन है कि इनका जन्म यहाँ पे हुआ था, ये डिस्क्रिप्शन हमें मिलता है रुमन देवी पिलर इंस्क्रिप्शन से। ये डिस्क्रिप्शन हमें कहाँ से मिलता है? रुमन देवी पिलर इंस्क्रिप्शन से मिलता है। तो दो क्वेश्चन यहाँ पे तैयार हो गए आपके। पहला तो क्वेश्चन ये तैयार हो गया कि गुद-, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ पे हुआ था? इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी में। लुम्बिनी कहाँ पे है? नेपाल पे। अगर लुम्बिनी ऑप्शन में नहीं है तो कपिलवस्तु आप मार सकते हैं। और गौतम बुद्ध के जन्म के ऊपर जो जानकारी है, जो सोर्स है, वो कहाँ से मिलता है? रुमन देवी पिलर इंस्क्रिप्शन से ये सोर्स हमें मिलता है। ठीक है, सोर्स कौन सा है? सोर्स है रुमन देवी पिलर इंस्क्रिप्शन। ठीक है, यहाँ तक समझ में आई चीजें।
चलो, ये जो मैं लास्ट में बताता रहता हूँ वो भी लिखा करो आप लोग। इससे क्या होगा ना कि अगर ये क्वेश्चन नहीं पूछेगा तो अगर उसमें से क्वेश्चन पूछ लिया पेपर में तो आप क्या कर सकते हो, इजीली आंसर कर सकते हो उसको, ठीक है। चलो, Tripitaka is related to which of the following? Tripitaka किससे बिलोंग होते हैं, ठीक है। तो त्रिपिटक बुद्धा की टीचिंग्स को बताते हैं, तो ये क्या होता है, फ्रॉम बुद्धिज्म, ठीक है। त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो त्रिपिटक संबंधित है बौद्ध धर्म से। किससे संबंधित है, बौद्ध धर्म से संबंधित है, ठीक है। अच्छा, अगर आपको ये चीज पता हो कि त्रिपिटक कितने टाइप के होते हैं, ठीक है, तो त्रिपिटक तीन टाइप्स के बेसिकली होते हैं, ठीक है। क्या क्या होता है, अभिधम्म पिटक होता है, ठीक है, सुत्त पिटक होता है, ठीक है, विनय पिटक होता है। ये तीन प्रकार के पिटक होते हैं बुद्धिस्ट टीचिंग्स में, ठीक है। क्या क्या होता है, अभिधम्म पिटक होता है, सुत्त पिटक होता है और विनय पिटक होता है। अब इसमें क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल विनय पिटक बता देता हूँ। हायर टीचिंग्स के बारे में लिखा गया है, higher teachings of Buddhist ideology के बारे में लिखा गया है विनय पिटक में, ठीक है। अभिधम्म पिटक में क्या लिखा गया है, अभिधम्म पिटक में लिखा गया है कि जो कोर फिलॉसफीज है, जो डॉक्ट्रिन और कोर फिलॉसफीज, वैल्यू, इथिक्स है बुद्धिज्म की, वो लिखा गया अभिधम्म पिटक में। सुत्त पिटक में क्या लिखा गया है कि जो मोनास्टिक लाइफ होती है, ठीक है, जो यहाँ पे बौद्धिस्ट जो लोग होंगे, बौद्धिस्ट नन जो होंगे, वो मोनास्टिक लाइफ किस प्रकार से करेंगे, तो ये सारी चीजें किसमें लिखी हैं, सुत्त पिटक में लिखी हुई हैं, ठीक है। आप देखिएगा इन तीनों को डिटेल फॉर्मेट में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते इंग्रेव होता है on the Indian emblem taken from. Satyamev Jayate किससे इंग्रेव होता है कि जो इंडियन एम्बलम है वो क्या है, ठीक है। तो सत्यमेव जयते लिया गया है कहाँ से, मुंडक उपनिषद से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है, मुंडक उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। एक मिनट, ठीक है, अगर ये क्वेश्चन नहीं आता सत्यमेव जयते वाला तो एक और क्वेश्चन लिख लो, ये तो जरूर आएगा, ठीक है। एक डायलॉग कन्वर्सेशन होता है, ठीक है, डायलॉग कन्वर्सेशन है यम और नचिकेता के बीच में, ठीक है, dialogue conversation of Yama and Nachiketa, ठीक है। यम भगवान को तो सभी जानते हैं ना, और एक लेडी थी, इनका नाम था नचिकेता, ठीक है। इनके बीच में एक डायलॉग कन्वर्सेशन होता है, ये कौन से उपनिषद में लिखा गया है? तो अगर ये क्वेश्चन नहीं आता है सत्यमेव जयते वाला कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया, उप-, मुंडक उपनिषद से लिया गया, ये वाला जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो जरूर आने के चांसेस है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कठोपनिषद। क्या होगा इसका आंसर? कठोपनिषद।
ठीक है, कठो उपनिषद, ये भी लिख लीजिएगा, पॉज करके लिख लीजिए जो भी चीजें मैं लिखवा रहा हूँ इसके अलावा, ठीक है। चलो, Who was not involved in the early republic? Early republic में कौन इन्वॉल्व नहीं था? शक, Licchavi, Yadava, all of the above. मुझे इसका आंसर नहीं मिला, लेकिन इसका आंसर मुझे लिच्छवीस लग रहा है, ठीक है, मुझे वैसे इसका आंसर मिला नहीं है। चलो, Champa was the capital of which जहां महाजनपद? सोलह महाजनपद थे, सभी लोग जानते हैं, थोड़ी मोड़ी इंफॉर्मेशन तो आप सभी जानते हैं, ठीक है। उसमें से अगर पूछ लिया जाए कि यहाँ पे कितने रहे हैं, यूपी में कितनी है, तो यूपी में सात रहे थे, ठीक है। अब चंपा जो थी वो किस महाजनपद की कैपिटल थी? तो किसकी कैपिटल थी? तो वो कैपिटल थी चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? तो वो राजधानी थी किसकी? अंग की। किसकी राजधानी थी? अंग की, ठीक है। ये जो ट्रांसलेशन होते हैं गलत होते हैं, तो हिंदी वाला हम देखते हैं तो अंग होगा इसका आंसर, ठीक है। अच्छा, तो चंपा वैसे है कहाँ पे? ठीक है, तो अगर आप वो भागलपुर और मुंगेर वाला जो क्षेत्र देखेंगे ना, भागलपुर और मुंगेर वाला जो कि बिहार में है, भागलपुर मुंगेर, तो उस इलाके को क्या कहा जाता है? उस इलाके को मॉडर्न डे का चंपा कहा जाता है, ठीक है। तो चंपा किस महाजनपद की राजधानी है? चंपा जो राजधानी है वो कहाँ की है? वो है अंग की, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में रिपीट किया गया है, बहुत ज्यादा चांसेस है कि आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़े। Kalinga king Kharavela belong to which dynasty? Kalinga राजा खारवेल किस वंश के संबंधित था? तो वो किस वंश से संबंधित था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में बहुत बार पूछा गया है। तो वो किस वंश से संबंधित था? वो संबंधित था छेदी वंश से। किस वंश से संबंधित था? छेदी वंश से संबंधित था, ठीक है। महामेघ वाहन, महामेघ वाहन कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, ये जो छेदी वंश है ये कहाँ का है? ये उड़ीसा का है। कहाँ का है बच्चों? उड़ीसा का, ठीक है। तो जो राजा खारवेल है वो उड़ीसा का क्या हुआ करता था? शासक हुआ करता था। और हम क्या बता सकते हैं, ये जो शासक है ये जैनिज्म का फॉलोवर है। किस धर्म का फॉलोवर है ये? जैनिज्म का, ठीक है, जैनिज्म का फॉलोवर है। और इससे क्या क्वेश्चन बनता है? एक इंस्क्रिप्शन है, बहुत फेमस इंस्क्रिप्शन है, जिसके बारे में अक्सर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है। उस इंस्क्रिप्शन का नाम है हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन।
हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन, ठीक है। ये तीन चीजें बस आपको याद करनी है किसके बारे में, कलिंग किंग खारवेल के बारे में। कलिंग जो शब्द है वो आप अशोक में भी सुने होंगे। अशोक ने अपने शासन के आठवें वर्ष अटैक किया था, कहाँ पे, कलिंग पे। कलिंग कहाँ है, उड़ीसा पे है, ठीक है। तो वो जो वहां पे कौन सी डायनेस्टी रूल कर रही थी, वहां पे रूल कर रही थी छेदी डायनेस्टी, ठीक है। वैसे अशोक के टाइम के बहुत बाद आया ये किंग खारवेल, उसके बहुत बाद के टाइमलाइन के है, पोस्ट मौर्यन एजेस के शासक हैं ये, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए कलिंग राजा खारवेल किस वंश का है, छेदी डायनेस्टी का है। कहाँ से रूल करते हैं, उड़ीसा से रूल करते हैं, जैनिज्म के फॉलोवर हैं और इनका एक इंस्क्रिप्शन मिला है बहुत ज्यादा फेमस। क्या नाम है उस इंस्क्रिप्शन का, हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन। क्या नाम है, हाथी गुफा, ठीक है। इसके अलावा और भी इंस्क्रिप्शन मिले हैं, जैसे एक, अ, उदयगिरी इंस्क्रिप्शन है, एक खंडगिरी इंस्क्रिप्शन है, लेकिन वो एग्जामिनेशन में नहीं आते हैं। यही तीन जगह से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं जो मैंने आपको बताने का काम किया, ठीक है। चलो ठीक, Kalinga, Kalinga king Kharavela belong to which dynasty, Chedi वंश, उड़ीसा रूलर था, जैनिज्म का फॉलोवर था, उस पर क्या है, हाथी गुफा इंस्क्रिप्शन दिया गया है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं। During whose reign Megasthenes came to India. Megasthenes ने किताब लिखी थी जिस किताब का नाम था इंडिका। तो मेगास्थनीज किसके काल में भारत आया था, तो चंद्रगुप्त मौर्य के काल में आया था। मेगास्थनीज भारत आया था चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में, ठीक है। चलो, सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने करवाया? क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने किया। तो सारनाथ जो स्तंभ है उसका निर्माण किया है किसने, अशोक ने, ठीक है। किसने किया है निर्माण, अशोक ने किया है, ठीक है। यहां तक सही चीजें क्लियर है आपको। चलो, कौटिल्य जो था वो प्राइम मिनिस्टर था, Kautilya was the prime minister of Chandragupta Maurya, ठीक है। Kautilya was the prime minister of Chandragupta Maurya. और कौटिल्य के बचपन का क्या नाम था? अगर आपसे पूछा जाए कौटिल्य के बचपन का क्या नाम था, तो इनके बचपन का नाम था विष्णुगुप्त। क्या नाम था? विष्णुगुप्त नाम था, ठीक है। चलो, where is the word stupa first found? जो वर्ड है स्तूप, वो पहली बार कहाँ पे मिलता है? तो स्तूप सबसे पहले बौद्ध धर्म में स्तूपों की क्या की गई, पूजा की गई, ठीक है।
अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहले वर्कशिप किसकी की गई, तो पहले बौद्ध धर्म में सबसे पहले वर्कशिप की गई स्तूपों की, ठीक है। तो कहा जाता है कि बौद्धिज्म में जो गौतम बुद्धा के जो रेलिक्स थे, रेलिक्स मतलब उनके मरने के बाद जो उनके अवशेष थे, वो कहाँ पे रखे गए हैं? वो रखे गए हैं स्तूप के अंदर, ठीक है। तो जो पहली चीज वर्कशिप की जाती है टेम्पल से भी पहले, आइडल वर्कशिप से भी पहले, वो कौन सी चीज है? स्तूप है, ठीक है। चलो, तो स्तूप कहाँ पे मिले हैं पहली बार? सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ से मिलता है? सर्वप्रथम स्तूप शब्द मिलता है ऋग्वेद से। कहाँ से मिलता है? ऋग्वेद से मिलता है बच्चों, ठीक है। चलो, इंडस वैली सिविलाइजेशन किस काल की है? तो मैंने आपको हमेशा पढ़ाया है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो कौन से काल की है? प्रोटो हिस्ट्री की है। कौन से काल की है? प्रोटो हिस्ट्री की है, ठीक है। तो from the proto historic era, from the proto historic अर्ध ऐतिहासिक युग से है। हिंदी वालों के लिए सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित है अर्ध ऐतिहासिक काल से, from the pre historic era. Pre historic क्यों कह रहे हैं भाई? प्री हिस्टोरिक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो राइटिंग्स हैं, जो राइटिंग्स हैं वो क्या है? वो अनडेसिफर्ड है। राइटिंग्स क्या है भाई? अनडेसिफर्ड है। राइटिंग्स अभी तक पढ़ी नहीं गई हैं, इसीलिए क्या है इंडस वैली सिविलाइजेशन क्या है? प्रोटो हिस्टोरिक एरा से क्या होता है? लिंक करता है, ठीक है। इसके बाद हिस्ट्री आती है। हिस्ट्री क्यों कहते हैं? क्योंकि वो पढ़ चुका गया है, ठीक है, उसको हम पढ़ चुके हैं इसलिए हिस्ट्री कह रहे हैं। लेकिन प्रोटो हिस्ट्री इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अभी तक हम जो इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो स्क्रिप्ट लिखी गई है उसको अभी तक हम नहीं पढ़ पाए, उसकी राइटिंग्स क्या है अभी तक अनडेसिफर्ड है, ठीक है। अनडेसिफर्ड इंग्लिश वर्ड है, हिंदी में मैंने बता दिया। चलो, What is the main source of information about Harappan civilization? Harappan civilization का मेन सोर्स क्या है? तो सभी को पता है हड़प्पन, हड़प्पा सभ्यता की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? तो पुरातात्विक खुदाई से प्राप्त होती है। अगर आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशंस नहीं होता तो हमें कैसे पता चलता? जब पहली बार रेल लाइन डाली गई थी 1850 के आसपास, तो लाहौर से पेशावर के बीच में रेल लाइन डाली गई थी। तो कई कहा जाता है कि जो सिंध जो इलाका जो है, सॉरी हड़प्पा मोहनजोदड़ो जो साइट्स वहां पे थी, उसके जो पत्थर होते हैं वो निकाल निकाल करके यूज किए गए हैं रेलवे ट्रैक्स के आसपास के लिए, ठीक है। तो आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन के द्वारा ही फाइंड आउट हुआ है क्या चीज, हड़प्पन सिविलाइजेशन, ठीक है। एक चीज और, हम बीए फ़र्स्ट सेमेस्टर में हैं, लेकिन आपको क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी फ़र्स्ट पार्ट, आप Ancient History ले रहे हैं, फ़र्स्ट पार्ट आपको बहुत अच्छे से पढ़ करके तैयार कर लेनी चाहिए, ठीक है। पाँच से छह बार फ़र्स्ट पार्ट को पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ये वाला जो मैंने एग्जाम्पल अभी आपको दिया है, पेशावर से वो लाहौर वाला जो रेलवे ट्रैक वाला, वो उसमें एग्जाम्पल एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ लेंगे तो सारी चीजें आपको वैसे ही क्लियर हो जाएँगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। In which year was the Harappan civilization discovered? Harappa सबसे पहले खोजा गया, किस ईयर में खोजा गया? 1921 में खोजा गया। और हड़प्पा को किसने खोजा, क्या नाम था उनका? उनका नाम था आरबीडी राम साहनी। क्या नाम था उनका? आरबीडी राम साहनी। अगर क्वेश्चन बन जाए कि मोहनजोदड़ो का फाइंड आउट हुआ है, ठीक है, क्वेश्चन क्या बन जाए? क्वेश्चन बन जाए कि मोहनजोदड़ो किस ईयर में फाइंड आउट हुआ है, तो मोहनजोदड़ो फाइंड आउट हुआ है 1922 में। किस ईयर में? 1922 में। और 1922 में इसको किसने फाइंड किया है? इसको फाइंड आउट किया है रखल दास बनर्जी ने। किसने किया है बच्चों? रखल दास बनर्जी, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इतना प्लीज। चलिए आगे बढ़ते हैं। What is the important factor placing Indus Valley civilization before the Aryans? Sindhu घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारण क्या है? लिपि नगर, नगर नियोजन, तांबा या मृतभांड? तो इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा? पोएट्री होगा, ठीक है। देखो आर्यंस जो थे ना, आर्यन कल्चर को कहा जाता है ग्रे वेयर पेंटेड, ठीक है, ग्रे वेयर पेंटेड कल्चर कहा जाता है आर्यंस के जो सभ्यता थी, ठीक है। तो आर्यन सभ्यता कब आई? आर्यन सभ्यता आई वैदिक में, वैदिक टाइम में आई आर्यन सिविलाइजेशन, ठीक है। तो आर्यन से पहले जो पोएट्रीज थी इंडस वैली सिविलाइजेशन में, वो poetry red and black colour की थी, उसको red and black colour ware कहा जाता है, red and black colour ware, ठीक है। मतलब अगर एक पोएट्री है हमारे पास, ठीक है, एक पोएट्री हमारे पास यहाँ पे है, तो उस पोएट्री में जो फ्लावर बनाया गया है, उसमें नक्काशी की गई है, उसकी जो पेंटिंग की गई है, पहले तो पूरा रेड कलर से है, उसकी जो पेंटिंग ऊपरी ऊपरी से की गई है वो ब्लैक कलर से की गई है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो पोएट्री मिली है वो red and black colour ware की मिली है। और आर्यंस या वैदिक काल में जो पोएट्री हुआ करती थी, जो पोएट्री थी, ठीक है, जो मृतभांड था वो किस कलर का था? वो ग्रे वेयर पेंटेड था। क्या था? ग्रे वेयर पेंटेड था, ठीक है। तो ये जो है ना, ये डिफरेंस है किस चीज में? इंडस वैली वाले में, ठीक है, और आर्यंस में, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन। और आर्यंस का कौन सा एज है? वैदिक एज है, ठीक है।
समझ रहे हो? थोड़ी राइटिंग में गंदी है, इस पे तो इस बोर्ड पे राइटिंग और अच्छी नहीं बनती है। चलो आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल्य स्रोत क्या है? मूल्य स्रोत क्या है? मोहरे हैं, बर्तन हैं, जेवर, हथियार, औजार है, मंदिर है, लिपि है। What is the basic source of knowing the civilization of the inhabitants of the Indus Valley people? तो क्या होगा? सील होगा। क्या होगा इसका आंसर? मुहरे होंगे। वहां पे लगभग लगभग तीन हजार से भी अधिक मोहरें पाई गई हैं। कितनी मोहरें पाई गई हैं? लगभग लगभग तीन हजार से भी अधिक मोहरें पाई गई हैं। समझ रहे हो? हाँ ना बोलते रहो मुझसे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक बार लिख लीजिएगा, जो मैं लिख रहा हूं लिखते चलिए मेरे साथ आप भी, ठीक है। चलो, Which era did the Harappan civilization belong to? कौन से एरा पे हड़प्पन सिविलाइजेशन बिलोंग करती है? हड़प्पा सभ्यता किस युग की है? कांस्य युग, नवपाषाण युग, पुरापाषाण युग या लौह युग? तो ये बिलोंग करती है किस युग से? कांस्य युग से, ठीक है, ब्रॉन्ज एज से, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है? इसको चालकोलिथिक एज कहा जाता है, ठीक है। इसको कॉपर एज भी कहा जाता है। अगर कॉपर एज भी लिख दूं तो कोई गलत तो नहीं है ना भाई, कॉपर एज भी हो सकता है। तो ब्रॉन्ज एज, कॉपर एज, कोई भी चीज लिखा रहे वो क्या होगा? इंडस वैली सिविलाइजेशन होगा, ठीक है, समझ रहे हो ना। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ठीक है। चलिए, हम्म, हड़प्पा को उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातात्विक जो इसके महत्व को नहीं समझा पाया, इसके महत्व को समझा नहीं पाए थे, कौन थे? फर्स्ट आर्कियोलॉजिकल सर्वे के जो डायरेक्टर जनरल थे वो कौन थे? अलेक्जेंडर कनिंघम थे, जिनको फादर ऑफ आर्कियोलॉजी कहा जाता है। फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी किसको कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है, ठीक है। हड़प्पा को उत्खनन करने वाले प्रथम पुरातात्विक जो उसके महत्व को नहीं समझ पाए, महत्व को नहीं समझ पाए, बहुत सही बात है, हम उसके महत्व को समझ ही नहीं पाए कभी, ठीक है। देखो 1861 में उन्होंने यहाँ पे एक्सकवेशन किया, ठीक है, उससे पहले 1856 में भी किया था, लेकिन उनको कुछ पता नहीं चला। 1861 में उन्होंने एक्सकवेशन किया, ठीक है। फिर 1865 से लेके 1870 के बीच में ईस्ट वहां पे जो शासन काल था ब्रिटिश क्राउन का, उसमें फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन था। तो जब फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन कहीं पे होगा तो वहां पे काम धंधा नहीं होगा क्योंकि ब्रिटिश क्राउन के पास जो पैसे थे वो बहुत ज्यादा कम थे, ठीक है। ब्रिटिश क्राउन खुद लोन पे जी रहा था उस समय। तो 1865 से 70 तक फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन रहा। फिर 1871 में जाकर के एएसआई की क्या होती है, स्थापना होती है। एएसआई मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और इस आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पहले जो डायरेक्टर जनरल बनते हैं उनका क्या नाम है, उनका नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम। क्या नाम है उनका, उनका नाम है अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। चलो, फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी नहीं कहा जाता। अगर आपसे पूछा जाए इंडियन आर्कियोलॉजी का, इंडियन पुरातात्विक विभाग का पिता कौन है, तो वो कौन है, अलेक्जेंडर कनिंघम है, ठीक है। इतना चीजें नोट कर लेना। चलो, Indus Valley civilization was not contemporary with which of the following? Sindhu घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं है? किस सभ्यता समकालीन नहीं है? ऑप्शन देखो, इजिप्शियन, मेसोपोटामियन, ग्रीक या फिर चाइनीज, ठीक है। तो भाई ग्रीक सिविलाइजेशन जो थी, जो यूनानी या ग्रीक, इसको यूनानी सभ्यता कहते हैं, जो यूनानी जो सभ्यता थी वो समकालीन नहीं थी इंडस वैली सिविलाइजेशन के। इंडस वैली सिविलाइजेशन के समकालीन थी इजिप्शियन सिविलाइजेशन। इजिप्शियन आप जानते हैं टिग्रिस यूफ्रेटस नदी के किनारे बसी गई थी, ठीक है। सॉरी, इंडस इजिप्शियन जो है नील नदी के किनारे बसी थी, ठीक है। नील नदी कहाँ पे है? इजिप्ट में। मेसोपोटामियन जो थी वो टिग्रिस यूफ्रेटस नदी के किनारे थी, और चाइनीज सिविलाइजेशन जो थी वो होंगहो रिवर के किनारे थी। और इंडस वैली सिविलाइजेशन सभी लोग जानते हैं, इंडस रिवर है भारत में, सिंधु रिवर, इंडस रिवर, उसके किनारे बसाई गई थी। तो ये सारी चीजें बेसिक हैं भाई, आप ये सारी चीजें जानते हैं, इसमें कोई बताने वाली बात नहीं है। चलो, which of the following term was used in the Mesopotamian record for Indus Valley Harappa? Sindhu घाटी हड़प्पा के लिए मेसोपोटामियन रिकॉर्डों में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एकदम एनसीईआरटी से उठाया गया है। इसके अलावा मैं दो और फैक्चुअल डाटा की चीजें आपको बताने वाला हूं, सुनिएगा। क्या पूछा गया है, हड़प्पा को किस नाम से कहा गया है वहां पे? तो हड़प्पा को या भारत को, ठीक है, हम भारत को कहें क्योंकि हड़प्पा सिविलाइजेशन, इंडस सिविलाइजेशन भारत में थी, तो वहां भारत को कहा गया है मेहुला नाम से। क्या नाम से कहा गया है? मेहुला नाम से कहा गया है। किस नाम से जाना गया है? मेहुला नाम से कहा गया है, ठीक है। और मैं क्या बता सकता हूं आपको, देखो मगान जो है, मगान जो शब्द है वो ओमान को कहा गया है। मगान किसको कहा गया है? ओमान को कहा गया है, ठीक है। और दिलकुश एक और नाम आता है, वो किसको कहा गया है? वो बहरीन को कहा गया है, ठीक है। एक मिनट, मगान किसको कहा गया है? ओमान को कहा गया है। दिलमुन किसको कहा गया है? दिलमुन कहा गया है बहरीन को, ठीक है। बहरीन तो भाई सभी जानते हैं, सऊदी अरेबिया के बगल में पड़ता है बहरीन, ठीक है, अंडर डेवलप्ड नेशन है। दिलमुन कहा गया बहरीन को, मगान कहा गया ओमान को। और हड़प्पा या इंडिया में जो लोग रहते थे इंडिया इस वाली सिविलाइजेशन में, उन लोग को क्या कहा गया है? ठीक है, उन लोगों को कहा गया मेहुला। क्या कहा गया है? मेहुला कहा गया है, ठीक है। ये दोनों भी लिख लेना, एनसीईआरटी से है क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन कहाँ के एनसीईआरटी के है भाई, ठीक है। चलो चलो आगे बढ़े। निम्न में से कौन हड़प्पा मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो का उत्खनन बहुत बाद, बहुत बाद हुआ, 1921, 1922 में हुआ, फिर बाद में भी हुआ, 1955 में हुआ, 1956 में हुआ, 1960 में हुआ, 1980 में हुआ, बहुत बार हुआ। तो कौन हड़प्पा मोहनजोदड़ो के एक्सकवेशन से रिलेटेड नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया, तो कौन नहीं है? ठीक है, आर डी बनर्जी हैं, के एन दीक्षित भी हैं, एम एस वर्ट्स भी थे, एम एस वर्ट्स लिखा है, चाइल्ड नहीं लिखा है। और वी ए स्मिथ एक हिस्टोरियन है, इम्प्रेस हिस्टोरियन है वी ए स्मिथ, तो वी ए स्मिथ नहीं होंगे, ठीक है। क्या होगा? वी ए स्मिथ यहाँ पे नहीं होंगे, ठीक है। चलो एक नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? इसमें से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? ठीक है, नाम पढ़ो, चन्हुदारो, चन्हुदारो है, कोटजी भी है, देसलपुर भी है, सोहगौड़ा नहीं है, सोहगौड़ा नहीं है। मुझे कौन बताएगा सोहगौड़ा कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन क्या होता है? कोई है यहाँ पे जो मुझे बताए कि सोहगौड़ा कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन क्या होता है? देखो, सोहगौड़ा कॉपर प्लेट जो इंस्क्रिप्शन है वो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम की है, ठीक है, और उसमें मिलता है कि उन्होंने ग्रेनरी के लिए एक जगह को किया था, एक जगह ग्रेनरीज के लिए बचा के रखी थी कि अगर अकाल पड़ेगा तो वो लोग को मुफ्त क्या देंगे, ग्रेनरीज देंगे, राशन देंगे। ये हमें डिस्क्रिप्शन मिलता है सोहगौड़ा से। और सोहगौड़ा कहाँ पे है? गोरखपुर में ही है, ठीक है। कौड़ी राम के पास एक जगह है, उसी को कहा जाता है सोहगौड़ा। और कौड़ी राम कहाँ पे है? अपने गोरखपुर में है, ठीक है। अरे यार बताओ, अपने गोरखपुर की चीज आपको नहीं पता है, इतना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता में शॉर्टगढ़ या शौतिगई किस देश में है? शॉर्टिगई, ठीक है, इसको ऐसे लिखा जाता है, स्पेलिंग इसकी ऐसे ही है, S H O S H O R T U G A I G I है, ठीक है। शॉर्टगई कहाँ पे है? ये शॉर्ट गार्ड नहीं है, ठीक है। तो कहाँ पे है ये? अफगानिस्तान में है। कहाँ पे है? अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में बलूचिस्तान प्रांत में क्या है? शॉर्टगई है। शॉर्टगई एक इंडस वैली सिविलाइजेशन का साइट हुआ करता था, ठीक है। चलो आगे बढ़े, कितने नंबर ऑफ वेद हैं? तो सभी जानते हैं भाई, ऋग्वेद है, सामवेद है, यजुर्वेद है, अथर्ववेद है। तो कितने प्रकार के वेद हैं भाई? चार प्रकार के वेद हैं। वेदों की संख्या कितनी है? वेदों की संख्या है चार, ठीक है। चलो, which is the oldest Veda? सबसे पुराना जो वेद होगा वही सबसे ओल्डेस्ट होगा। सबसे पुराना वेद कौन सा है? सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, ठीक है। How many mandal are there Rigveda? Rigveda में कितने मंडल हैं? ऋग्वेद में दस मंडल हैं, सभी जानते हैं, ठीक है। अच्छा, ऋग्वेद होता है, फिर क्या होता है? सामवेद है, यजुर्वेद है, अथर्ववेद है, ये चार प्रकार के वेद हैं, ठीक है। चलिए आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। आज हमने पच्चीस क्वेश्चन डिस्कस किए, इसके बाद हम और पच्चीस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, ज्यादा से ज्यादा इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जो भी लोग मुझे देख और सुन रहे हैं, थैंक यू सो मच।